नमस्कार आप सभी का स्वागत है हमारी चैनल मोक्षमी जहाँ पर मैं आज के इस खास वीडियो से शुरू करनी जा रही हूँ हमारी चैनल पर राचीफल जी हाँ रैनिक राचीफल की जानकारी जो आपके लिए बहुत ही खास होने वाली है और आपको आपके आने वाले दिन के बारे में बताने वाली है तो मैं बिना किसी देरी के आप लोगों को आज के राचीफल के बारे में बताने जा रही हूँ तो आप लोग अपनी राचीफल के आज का दिन कैसा रहने वाला है उसके बारे में इस वीडियो को देखकर आराम से जान सकते हैं दोस्तों सबसे पहले हम बात करने जा रहे हैं मेश राशी की तो दोस्तों मेश राशी वालों के लिए आज का दिन आत्म विश्वासी रहेगा परंतु आते उत्साहित होने से आपको अभी बचना है हाँ आपके माता के स्वास्ते का आपको जादा ध्यान रखने की जरूरत है और नौकरी में स्थान परिवर्तन के भी योग बन रहे हैं तो आपको अपनी नौकरी की तरफ भी जादा ध्यान देना चाहिए भाद दोर थोड़ी ज़ादा रहेगी और आपका मन भी थोड़ा आशांत रहेगा तो दोस्तो ये है मेश राशी के आज की दिन शर्या के हिसाब से कि आज आपके साथ साथ क्या-क्या चीज़े हो सकती है तो आपको किन बातों का ज़्याल रखना है और किन बातों से बचना है अब बात कर लेते हैं व्रिशव राशी की तो दोस्तो लेखा नादी बौधी कारियों में जिसमें दिमाग ज़्यादा लगता है उन सब कामों में आपकी विवस्था बढ़ सकती है और आपका परिश्रम भी बढ़ेगा लेकिन इससे आपका फायदा होगा क्योंकि आपकी आई में व्रिधी होगी आपके जीवन साथी के स्वास्ते का आपको खास ख्याल रखना है क्योंकि आपके जीवन साथी का स्वास्ते थोड़ा बिगड सकता है आपकी धहरे शिर्टा में भी कमी रहेगी आज के दिन दोस्तो अब बात की जाए अगले राशी की दोस्तो मिथुन राशी आपको बातचीत में सहियत रहे आपके लिए बातचीत करने में आपको सावधानी बरतनी की जुरुत है साथी नौकरी में अफसरों का सहयोग आपको मिल सकता है जो आपके साथ एक बहुत अच्छा काम होगा और आपकी तरक्की में आपको एक बड़ा आयाम दिराएगा कोई अतरिक्त जिम्मेदारी आपको मिल सकती है आप किसी जिम्मेदारी के लिए आगे बढ़ सकते हैं परिश्रम जादा करना पड़ेगा आपको जादा विवस्तित रहेंगे आप जादा बिजी रहेंगे आपने विश्वास से परिपूर्ण रहेंगे रहन सहन कस्टमे रहेंगा थोड़ा सा आपका डेली का रूटीन जो है पहले से जादा बिजी रह सकता है अब बात करकर आशी की सहीत रहें क्रोध एवं आवेश के अतिरेक से बचें जी हाँ या आपको सीधे सीधे ये बताने की कोशिश कर रहा है कि आप अपने उपर जितना जादा सयम रखेंगे उतना जादा आप बड़े नुकसान से बच सकते हैं गुस्सा कम करें और किसी बड़े आवेश से बचे धर्म के प्रति आपको शद्धा भाव रहेगा सेक्षिक कार्यों में सफल रहेंगे संतान की ओर से आपको कुछ सुखत समाचात मिल सकता है बात अप सिंग राशी की कला या संगीत के प्रति आप रुझान बढ़ सकता है आपका और वही भाई भेनों के सहयोग से कारुबार में निवेश कर सकते हैं परिश्रम अधिक रहेगा लेकिन खर्च बढ़ेंगे ध्यान रखें कि खर्च कम से कम हो बात करने राशी की मन थोड़ा परिशान हो सकता है तो आप अपने मन को थोड़ा संयत रखें व्यर्थ के क्रोध एवं वाद विवाद से बचें आपको बिना फालतु में ना तो ग करने की जुरत है क्योंकि इस दिन आपका मानसिक तनाव जादा रहेगा अगले राशी फल की बार की जाए तुला राशी आत्म विश्वास से लब्रेज रहेंगे आप धार्मिक संगीत के प्रति आपका रुजहान बढ़ सकता है पारिवारिक जीवन में सुख में रहेगा जुमोर टाइम से नहीं मिल पा रहा था आपको परिवार में वो मिल सकता है कारोबार में आपके वृद्धी हो सकती है लेकिन आपको मेहनत ज्यादा करना पड़ेगा आज का दिन आपका थोड़ा परिश्रमी रहेगा प्रिश्चिक राशी मन में उतार चड़ाव रहेंगे सैक्षिक कारियों के सुखद परिणाम आपको मिलेंगे कारोबार में लाब के अफसर भी मिलेंगे पारिवारिक जीवन थोड़ा कस्टमे हो सकता है आपको अपनी स्वास्ते का भी ठ्यान रखने के आज जरूरत है धनुराशी मानसिक शांती रहेगी संगीत में आपकी रूची बढ़ सकती है हाँ लेकिन आपको नौकरियों में कुछ कठनायों का सामना करना पड़ सकता है क्योंकि आपके कारे शेत्र में भी परिवत्तन हो सकता है तो आप अपने इस रुझान के तरफ सो समझ कर कदम सकते है कुम्भराशी नौकरी में बदलाव के योग बन रहे है किसी दूसरे स्थान पर आप जा सकते है परिवार का सहयोग आपके साथ रहेगा आपके आय में कमी और खर्च जादा हो सकता है धैरे शीलता में आपकी कमी रहेगी आपको इन सब बातों का खास ख्याल रखन को अपको सउस्धी रखना है किसी भी मित्र के सहयोग्स से रोजगार के अफसर आपको मिल सकते है और आपका लाव बढ़ सकता है तो इसका खास ख्याल और आशे फलकी जानकारी अच्छी लिगी हो मिलकर अच्छी लिगी हो तो like możemy शेयर के जरूर बताईएगा झाल झाल